फ्रेंड्स, एचपी ने ये लैपटॉप लॉन्च किया है 39,000 के बजट में। इस बजट में एचपी का one of the best FQ5007TU laptop मिल जाएगा। उसमें आईपीएस डिस्प्ले, बैकलिट कीबोर्ड इस लैपटॉप में नहीं है। बाकी स्पेसिफिकेशन दोनों ही लैपटॉप्स में सेम है। मुझे तो ये समझ में नहीं आ रहा कि एचपी ने इस लैपटॉप को लॉन्च क्यों किया है। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Shiv Tech Smart में। एचपी का एक और i3 12th generation laptop लेके आ गया हूं। यह है hp 15s FQ5185TU, जो भी रिसेंटली में ही लॉन्च हुआ है। तो करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग एंड ओवरऑल रिव्यू। और अगर आप लोगों का बजट 40,000 के अराउंड है तो ये लैपटॉप बेस्ट रहता है या नहीं, तो बने रहिए वीडियो में, काफी इंटरेस्टिंग वीडियो रहने वाला है। बॉक्स को ओपन करने से पहले फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, 40,000 के अराउंड में एचपी का one of the best FQ5007TU laptop आता है। तो देखते हैं इस वीडियो में ये लैपटॉप है उस लैपटॉप को बीट कर पाता है या नहीं। तो फटाफट बॉक्स को करते हैं ओपन। लैपटॉप के बॉक्स कंटेंट की बात करें तो एक प्रीमियम क्वालिटी की पावर कॉर्ड और वही 65 वोल्ट का एसी पावर एडेप्टर और एक यूजर मैनुअल। और ये है एचपी के लैपटॉप का फर्स्ट इंप्रेशन है। और फ्रेंड्स ये लैपटॉप नेचुरल सिल्वर कलर के साथ आता है। सेंटर में एचपी का लोगो दिया हुआ है। ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो टोटल प्लास्टिक बिल्ड यूज की गई है, काफी प्रीमियम है। और जैसे मैं टॉप पे प्रेस कर रहा हूं तो मेरे को फ्लैक्स कमी देखने को मिल रहा है। वहीं लैपटॉप के बैक पैनल की बात करूं तो टू रबर ग्रिप दी हुई है, काफी सारा एयर वेंट दिया हुआ है और थर्ड पार्टी लोगो भी देखने को मिल जाता है। वही है विंडोज 11 प्री इंस्टॉल लाइफ टाइम के लिए मिल जाती है। और इस लैपटॉप की टॉप लिड को सिंगल हैंड से ओपन करते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हो ओपन नहीं हो रही है। और स्क्रीन बबल आपको इतना देखने को मिलेगा और मैक्सिमम आप टॉप लिड को यहाँ तक ले जा सकते हो। हिंज काफ़ी स्टेबल है, जहाँ टॉप लिड को मैं रोक रहा हूँ वहीं प्रॉपर टॉप लिड रुक रही है। और यहाँ एयर एग्जॉस्ट दिया हुआ है और सामने की तरफ एचपी की ब्रांडिंग मिल जाती है। वही है फ्रंट फायर स्टीरियो स्पीकर दिए हुए हैं टू टू आठ के। और फ्रेंड्स इस लैपटॉप की अगर मैं कीबोर्ड की बात करूँ तो फुल साइज का नेचुरल सिल्वर कीबोर्ड दिया हुआ है, साथ ही आपको नमपेड भी मिल जाएगा। की ट्रेवल का स्पेस काफ़ी अच्छा है और जैसे कीबोर्ड पे प्रेस कराऊं तो हल्का सा फ्लेक्स देखने को मिल रहा है। और सबसे बड़ा ड्रॉबैक देखने को मिल रहा है, बैकलिट कीबोर्ड नहीं है। 5007TU में बैकलिट कीबोर्ड था लेकिन यहाँ बैकलिट कीबोर्ड नहीं मिलेगा। वहीं इस लैपटॉप के अगर मैं ट्रैक पैड की बात करूं तो ठीक ठाक साइज का ट्रैक पैड दिया हुआ है जो विंडोज 11 के सारे जेस्चर को सपोर्ट करता है। और पाम रेस्ट पे ओनली प्रोसेसर की ब्रांडिंग मिल जाती है। इस लैपटॉप में काफी सारे पोर्ट्स दिए हुए हैं। तो राइट साइड में HDMI 1.4 port, 1 USB 3.2 type C port दिया हुआ है, जिसे आप ओनली फास्ट डाटा ट्रांसफर में यूज कर पाओगे। LED indicators, 3.5 mm audio jack और सबसे अच्छी बात है SD card reader slot मिल जाता है। वहीं लेफ्ट साइड में पावर इनपुट का पोर्ट दिया हुआ है, टू USB टू टाइप ए के पोर्ट मिल जाते हैं। इस लैपटॉप के स्पेक्स देख लेते हैं क्या क्या दिए हुए हैं। तो सीपीयू मिलता है Intel core i three twelve fifteen U processor है, सिक्स कोर एट थ्रेड और टेन एम बी की कैश मेमोरी दी हुई है। एट जी बी की D D R four thirty two hundred megahertz की रैम दी हुई है सिंगल चैनल में और आप मैक्सिमम सिक्सटीन जी बी तक अपग्रेड कर सकते हो। फाइव वन टू जी बी की P C I N V M E gen three S S D दी हुई है, जिसकी रीड एंड राइट स्पीड आपके सामने आ ही रही है और सैमसंग की एस एस डी देखने को मिल जाती है। वाईफाई फाइव और ब्लूटूथ फाइव दिया हुआ है। और इंटीग्रेटेड जीपीयू की बात करूं तो इंटेल यूएसडी ग्राफिक्स दिया हुआ है, फोर जीबी की शेयर्ड मेमोरी के साथ आता है। इस लैपटॉप की अगर मैं डिस्प्ले की बात करूं तो फ्रेंड्स अब मैं आपको क्या बताऊं, थर्टी नाइन थाउजेंड में अभी लिस्टेड हुआ है और 15.6 इंच की full H D S V A anti glare display दी हुई है, जिसकी ब्राइटनेस 250 निट्स और कलर गैमट 45% एन टी एस सी। अब फ्रेंड्स मुझे तो यही समझ में नहीं आ रहा है कि इस लैपटॉप को लॉन्च क्यों किए हैं। तो इस लैपटॉप में मैंने कुछ मल्टीपल बेंचमार्क स्कोर टेस्ट किए हैं। तो सबसे पहले ये हैं सिनेबेंच आर ट्वेंटी थ्री के स्कोर से, और ये हैं गीक बेंच सिक्स के सीपीयू के स्कोर से, और ये हैं जीपीयू के स्कोर से। और जब मैंने इसमें पीसी मार्क टेन को रन कराया तो स्कोर निकल के आया है फोर सिक्स फोर नाइन है, जो कि i three twelve generation के हिसाब से काफ़ी अच्छे हैं। और लास्ट में ये हैं थ्री डी मार्क टाइम स्पाई के स्कोर। ओवरऑल इस लैपटॉप के स्कोर्स काफ़ी अच्छे देखने को मिल रहे हैं। और जब फ्रेंड्स स्कोर्स इतने अच्छे देखने को मिल रहे हैं तो परफॉर्मेंस भी टेस्ट कर लेते हैं। तो मैं सेम उसी फुटेज के साथ वीडियो रेंडर करने जा रहा हूं जो मैं हर लैपटॉप में टेस्ट कराता हूं। तो इस लैपटॉप ने टाइम लगाया है वन मिनट थर्टी सेवन सेकेंड है। और जब मैंने वीडियो एनकोड किया four K to ten eighty P, एक मिनट की वीडियो फुटेज थी, तो इस लैपटॉप ने टाइम लगाया है वन मिनट फोर्टी फोर सेकेंड है। और जब मैंने लैपटॉप को बूट कराया तो ओनली ट्वेल्व सेकंड में ही लैपटॉप बूट हो गया था। तो ओवरऑल परफॉर्मेंस I three के हिसाब से काफी अच्छी मिल रही है। अगर मैं कंपेयर करूं F Q five double zero seven T U से तो परफॉर्मेंस दोनों ही लैपटॉप्स की सिमिलर ही देखने को मिल रही है। तो अभी फ्रेंड्स मैंने आपको टेस्ट कराई इस लैपटॉप की परफॉर्मेंस और अब टेस्ट करने जा रहा हूं ग्राफिकल परफॉर्मेंस। तो सबसे पहले मैं प्ले कर रहा हूं G T A five H D resolution के साथ है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो फिफ्टी एफ पी एस की फ्रेम रेट मिल रही है। जीपीयू एट्टी परसेंट यूज आ रहा था, सीपीयू फिफ्टी डिग्री और रैम अप्रॉक्स सेवन जीबी के आसपास यूज आ रही थी। नेक्स्ट गेम में प्ले कर रहा हूं स्पेक्स ऑफ द लाइन है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो फिफ्टी एफ पी एस की फ्रेम रेट मिल रही है, जीपीयू फिफ्टी परसेंट यूज आ रहा है और सीपीयू टेम्परेचर सेवेंटी डिग्री तक जा रहा है और रैम अप्रॉक्स फाइव जीबी के आसपास यूज आ रही है। और लास्ट में एक और गेम प्ले कर रहा हूं ब्लर, जो कि एक रेसिंग गेम है, फुल एच डी रेजोल्यूशन पे प्ले किया है और फोर्टी एफ पी एस की फ्रेम रेट मिल रही है। सीपीयू टेम्परेचर सिक्सटी डिग्री और जीपीयू फिफ्टी फोर परसेंटेज यूज आ रहा है और रैम अप्रॉक्स फाइव जीबी के आसपास है। तो फ्रेंड्स आप इस लैपटॉप में नॉर्मल गेमिंग कर सकते हो। और फ्रेंड्स इस लैपटॉप की अगर मैं बैटरी बैकअप की बात करूं तो three cell forty one watt hour की बैटरी दी हुई है, तो आपको अराउंड वही तीन से चार घंटे का बैटरी बैकअप मिल जाएगा। इस लैपटॉप की अगर मैं प्राइस की बात करूं तो अभी ये ऑनलाइन पे लिस्टेड हुआ है थर्टी नाइन थाउजेंड में, और किसी ऑफर सेल में आप इसे परचेज करोगे तो और आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा।
फ्रेंड्स, मैंने जो स्टार्टिंग में आप लोगों से जो क्वेश्चन रखा था कि FQ5007TU जो एचपी का one of the best laptop है उसको बीट कर पाएगा या नहीं, तो फ्रेंड्स यहाँ मैं आपको बता दूं अभी दिवाली की सेल में वो लैपटॉप आपको आराम से 36 या 37,000 के बजट में मिल रहा है। उसमें सब कुछ स्पेसिफिकेशन सेम है, लेकिन उसमें आईपीएस डिस्प्ले दी हुई है, साथ ही आपको बैकलिट कीबोर्ड भी मिल जाएगा। अब फ्रेंड्स मुझे तो ये समझ में नहीं आ रहा है कि एचपी ने ये लैपटॉप लॉन्च ही क्यों किया है। सब कुछ स्पेसिफिकेशन सेम है, लेकिन डिस्प्ले एसवी है, बैकलिट कीबोर्ड नहीं है और प्राइस 39,000 है। अब फ्रेंड्स ये तो कुछ समझ में नहीं आया एचपी करने में क्या है। तो फ्रेंड्स मेरा पर्सनल ओपिनियन अगर आप लेना चाहते हो तो ये लैपटॉप आप परचेज मत करना, क्योंकि फ्रेंड्स एसवीए डिस्प्ले और बैकलिट कीबोर्ड भी नहीं है और 39,000 ये लैपटॉप अगर आपको इन फ्यूचर में 33,000 के बजट में मिलता है तो आप इसके लिए जा सकते हो। अदरवाइज अगर आपको 39,000 इसके पे करने हैं तो फिर आप एचपी का one of the best FQ5007TU laptop purchase कर लेना। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इस लैपटॉप के रिगार्डिंग आपका कोई भी क्वेश्चन, कोई भी डाउट हो तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में जरूर कमेंट्स करके बताना। जहां तक मेरी कोशिश रहती है मैं जल्द से जल्द आपको रिप्लाई करने की भी कोशिश करता हूं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी प्रकार टेक से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूं। Thanks for watching, have a nice day. जय हिंद, वंदे मातरम।